ठीक है, बस कुछ प्रैक्टिस आपके लिए बोला है कि ये करना है तो आप प्रैक्टिस करिएगा। और अब हम बढ़ने जा रहे हैं एक्चुअल advance java. अभी तो मतलब देखा जाए तो core java की तीन कैटेगरी होती हैं। java हमारी तीन पार्ट में कैटेगराइज है, अगर आपको याद हो तो एक होता है जे एस सी, है ना, और एक होता है जे डबल ई, है ना, और एक होता है जे एम ई, राइट। तो जे एम ई तो मतलब ये <clears throat> मोबाइल एप्लीकेशन के लिए यूज़ होने वाला प्लेटफॉर्म है, जिसके बारे में मतलब मैं भी नहीं जानता हूँ, ना मैं यूज करता हूँ। इसके जगह पे मैं android यूज करता हूँ, ठीक है। और जे एस सी जो कि जिसे हम core java बोलते हैं, java स्टैंडर्ड एडिशन, तो सन माइक्रो सिस्टम की स्पेसिफिकेशन के हिसाब से जे एस सी का कोर्स यही, यही था, है ना। और जो कोचिंग वगैरह में पढ़ाया जाता है उनके हिसाब से तो जे एस सी बस वही होता है, बेसिक बेसिक ऊप्स वूप्स पढ़ा दे तो वही सारा चीज़ जे एस सी होता है। और स्प्रिंग वगैरह, सॉरी स्विंग पढ़ लिया, जे डी बी सी पढ़ ली, कलेक्शन पढ़ लिया, तो ये सब एडवांस है। लेकिन एक्चुअली एडवांस कोर तो कुछ होता नहीं है, है ना। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, कंपनी में core java advance java नाम की कोई टर्मिनोलॉजी होती नहीं है, जे एस सी होता है और जे डबल ई होता है। तो जो जे डबल ई में टॉपिक्स हैं उन टॉपिक्स के नाम हैं भाई servlet, ठीक है, servlet टॉपिक है, Jsp टॉपिक है, ठीक है, ई जे बी टॉपिक है, है ना, आर एम आई टॉपिक है, वेब सर्विसेज टॉपिक है, ठीक है, एंड उसके बाद, अ, वेब सर्विसेज के बाद जी फ्रेमवर्क्स वाले पार्ट हो गए। तो फ्रेमवर्क्स वाले पार्ट तो बहुत से लोग नहीं पढ़ेंगे, कुछ लोग हैं जो पढ़ेंगे, है ना, बट इतने टॉपिक तो हम सब लोगों को पढ़ने हैं। और इसी में आपका प्रोजेक्ट हो गया, वेब डिजाइनिंग हो गई, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें, ठीक। तो अब देखिए जे एस सी मतलब तो क्या कहानी थी, java स्टैंडर्ड एडिशन, मतलब स्टैंडर्ड एप्लीकेशन बनाने के लिए वो सारी चीज़ें आपने पढ़ी ली। बट जे डबल ई जो होता है, जिसका फुल फॉर्म है java इंटरप्राइज एडिशन, मतलब java का एक ऐसा एडिशन जो कि इंटरप्राइज लेवल पे यूज होने जा रहा है। इंटरप्राइज का मतलब होता है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, मतलब एक ऐसा एडिशन जिस एडिशन को यूज करके कोई ऑर्गेनाइजेशन, मतलब जिस एडिशन को कोई ऑर्गेनाइजेशन यूज कर रही हो, सिंपल सा मतलब। This is not a limited edition, एक ऐसा एडिशन, एक ऐसा फीचर, एक ऐसा वर्जन, एक ऐसा java का वर्जन, है ना। आपने बहुत सारा वर्जन सुना होगा, मर java, लुट java, मिट java, उसी तरह से java का एक ऐसा वर्जन है ये जिसको advance java, जिसको java इंटरप्राइज एडिशन लोग बोलते हैं। इंटरप्राइज का मतलब होता है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। अब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो भी है, कोई भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो अपना बिजनेस चलाती है, कोई भी कंपनी जो, कोई भी कंपनी जो अपनी कंपनी चलाती है, वो आज के टाइम पे अपने बिजनेस को कैसे ग्रो कर सकती है, अब सोचो ना कि इस टॉपिक का नाम इंटरप्राइज एडिशन क्यों है, क्योंकि अगर आप देखो तो बहुत सारे टीवी में एड्स आते हैं कि गो डैडी पे जाएं, बिजनेस बढ़ाएं ना, तो उनका मतलब क्या है, गो डैडी पे जाएं, वेबसाइट्स बनवाएं, है ना, समझ रहे हो। आपने एडवर्टीजमेंट भी देखा होगा कि कोई आता है, कार्ड देता है, वो कार्ड जो है वो अपने बेंच के नीचे लगा लेता है, कहीं कहीं कुछ लगा लेता है, विजिटिंग कार्ड देता है। तो उस तरह से अपने बिजनेस को आप नहीं बढ़ा सकते हो। आज के टाइम पे अभी कोई भी बंदा अगर अपना बिजनेस बढ़ाना चाहता है तो उसके लिए भैया ऐप चाहिए, वेबसाइट चाहिए, है ना, वो अपना बिजनेस बहुत अच्छे लेवल पे बढ़ा सकता है। तो ये वो चीज़ है, है ना, इसीलिए इसको इंटरप्राइज लेवल पे यूज करा जा रहा है। इसीलिए जावा इंटरप्राइज एडिशन, मतलब जावा के एक ऐसा एडिशन जो इंटरप्राइज लेवल पे यूज करा जाएगा। कोई भी इंटरप्राइज ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अगर अपना बिजनेस ग्रो करना चाहता है तो इस एडिशन को यूज करके अपना बिजनेस को ग्रो करा सकता है, इसको पढ़ के, इसको इंप्लीमेंट करके। आप लोग भी इसको पढ़ के क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं, इसका एक ही पर्पज है, वेब डेवलपमेंट। वेब डेवलपमेंट अभी तक आपने डेस्कटॉप एप्लीकेशन डेवलपमेंट सीखा, अब आप वेब डेवलपमेंट में मूव कर जाओगे। अभी तक जो आपका नाता, रिश्ता, रिश्तेदारी जो भी थी जावा के जेडीके के साथ, वो सब खत्म हो जाने वाली है। क्यों? क्योंकि वो जावा एसई का पार्ट था, जे डबल ई का पार्ट नहीं था। यहाँ पे पूरी कहानी नई बदल जाएगी, पूरी सब कुछ नया चेंज हो जाएगा, सारा चीज़ नया हो जाएगा, बिल्कुल ब्रांड न्यू कंसेप्ट है। लेकिन ऐसा नहीं कि वो सारी चीज़ें यहाँ यूज़ नहीं होंगी, वो सारे बेसिक कंसेप्ट यहाँ पे यूज़ होंगे, सब कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज यहाँ पे यूज़ होंगी। अगर वो यूज़ नहीं होता तो इसको क्यों पढ़ाया जाता, है ना, उसको पढ़ाया क्यों जाता, जाहिर सी बात है। तो <clears throat> तो जावा डबल ई, जिसको पहले जे टू डबल ई बोलते थे, ये तो जावा के, आपको पता है जे टू जावा में ये वर्जन है, सबसे पहले अगर आप जावा वर्जन हिस्ट्री करके नेट पे डालेंगे भी तो आपको मिलेगा, है ना। आपको मैं दिखाई देता हूँ जावा वर्जन की हिस्ट्री, क्या इसकी कहानी है। <clears throat> जावा वर्जन हिस्ट्री, राइट। तो जावा की वर्जन की जो हिस्ट्री है वो आप कहीं पे आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसकी क्या कहानी है। शुरू में, स्टार्टिंग में, बहुत पहले 95, 6 में ये सब नहीं होता था, ओनली एक ही टॉपिक होता था जावा जेडीके, राइट। बट जब 98 में, अप्रॉक्स 98 में जावा में ये कैटेगरी आई, पहले नहीं कैटेगरी थी ये, core Java, advance Java, J two S C, J two double E, ये 98 में कैटेगरी आई। आप देखिए ना, 99 दिसंबर 1998 में जे टू एस सी करके टॉपिक आया, J two double E, J two M E ऐसे टॉपिक आया। लेकिन <clears throat> लेकिन दो हज़ार छः में टू, मतलब टू थाउजेंड सिक्स में ये जावा टू हट गया और एस सी करके टॉपिक आ गया, J S C, J double E, J M E, right. तो जे टू डबल ई का जो इन्वेंशन है एक्चुअली देखा जाए तो 1998 में है। अच्छा, और Server Side Programming क्या 1998 से पहले नहीं होती थी? ये क्वेश्चन है। जावा जब स्टार्ट हुई थी तो क्या उस टाइम पे पहले नहीं होती थी? बिल्कुल होती थी। Server side programming J two double E से जे डबल ई से पहले भी होती थी और वो Servlet में ही होती थी, समझ रहे हो? तो Servlet जो टॉपिक है ये ये जे टू डबल ई का पार्ट बाद में बनी, पहले अलग से ही थी, है ना, पहले अलग से ही इसकी कहानी थी। मतलब जे टू डबल ई आप ऐसे बोल सकते हो कि ये <clears throat> सॉरी Servlet ऐसा बोल सकते हो कि ये बिना जे टू डबल ई से भी चलता था, अब with J two double E भी चलने लगा है। जे टू डबल ई में इसको एड ऑन कर दिया गया है। जे टू डबल ई है क्या, जे डबल ई है क्या, ये बोल सकते हो कि फ्रेमवर्क है, ये एक प्लेटफॉर्म भी बोल सकते हो आप, एक वेब प्लेटफॉर्म, एक ऐसा प्लेटफॉर्म मतलब जिस प्लेटफॉर्म को यूज करके अभी मैंने आपको बताया ना कि कोई भी अपना ऑर्गेनाइजेशन अपने बिजनेस को ग्रो करा सकता है by by developing a web application. तो web application पहले जब डेवलप करने के लिए जे डबल ई जो कंसेप्ट बनाया गया, ये जावा वालों ने जब बनाया तो एक इसको फ्रेमवर्क का रूप दे दिया, ठीक है, जिससे इसीलिए Servlet इसमें ऐड ऑन कर दी गई। तो बहुत सारे स्टैंडर्ड बन गए प्रोग्राम को चलाने के लिए, प्रोजेक्ट को चलाने के लिए। पहले वो स्टैंडर्ड मेंटेन नहीं होते थे। तो अगर आप नेट पे सर्च करोगे Servlet की हिस्ट्री आपको मिलेगा। इसको बनाने वाला भी बंदा कोई और था, ये जेम्स गॉसलिन जेम्स गॉसलिन ने इसको डेवलप नहीं करा, उन्होंने बेसिक जावा ही बनाई थी। Servlet जो है ये Server Side Programming, ये कोई थर्ड पार्टी बनाने वाला बंदा था, कोई तीसरा बंदा था, बट बाद में ये सारा चीज़ मतलब अच्छा एक इम्प्लीमेंटेशन था, अच्छा सोच था, तो इसको ऐड ऑन कर लिया गया जे डबल ई के अंदर, ठीक है। जे डबल ई में ऐड हो गया तो बस साथ चलता रहता है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। तो ठीक है, तो मैं आपको समझाऊंगा, वो सारे चीज़ बताऊंगा कि जब जे टू डबल ई मतलब नहीं आई थी तब Servlet कैसे चलता था, अब जब जे डबल ई आ गया तो Servlet में क्या नया आ गया, है ना। तो इसको पढ़ाने के लिए, इसको समझाने के लिए एक्चुअली हमें पढ़ना तो Servlet ही है। अगर देखा जाए तो Servlet का ही इन्हांसमेंट है JSP, ठीक है, तो आगे JSP भी यूज करना है। E J B R M I ही टॉपिक है, है ना। तो इनका क्या क्या रोल है, कैसे कैसे ये वर्क करते हैं, तो हम सब कुछ जानेंगे। लेकिन अभी के लिए मैं आपको बस E J B R M I को बोलते हुए, JSP को बोलते हुए, सब कुछ बोलते हुए बस केवल Servlet पे बात करूंगा। जब ये समझ में आ जाएगा, बहुत ही लंबा टॉपिक है, बहुत ही बड़ा टॉपिक है ये, अगेन वेब डेवलपमेंट से रिलेटेड है, तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आएंगी। तो जब ये समझ में आ जाएंगी तभी JSP आएगा, तभी आगे की चीज़ें हम समझ पाएंगे, है ना। तो अब बात आ जाती है कि भाई ये क्यों है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और इसे हम क्यों यूज करते हैं, इससे क्या फ़ायदा होता है।
ठीक है, तो वो सारा कहानी मैं आपको समझाता हूँ और उस चीज़ को समझाने के लिए कुछ आपको टर्म समझाता हूँ, कुछ कंसेप्ट आपको समझाता हूँ। ठीक है, चलिए इसके लिए मैं आपको पेंट ओपन करूँगा, समझ रहे हो, पेंट ओपन करूँगा और पेंट में मैं यहाँ पे एक मान लीजिए कि मैंने कोई एक ब्राउज़र ओपन करा, राइट, कोई ब्राउज़र ओपन करा और <clears throat> ब्राउज़र में ब्राउज़र में लेट से मैंने टाइप करा यहाँ पे कोई भी वेबसाइट का नाम, है ना, कौन टाइप करेगा, आप ही गए, कोई भी बंदा गया, कोई भी एंड यूज़र गया और उसने एक वेबसाइट यहाँ से मतलब ओपन करा। ब्राउज़र जनरली हम ओपन कर ही लेते हैं, कोई भी वेबसाइट ओपन करते हैं। तो मान लीजिए कोई यूज़र है, है ना, कोई यूज़र है और वो यूज़र क्या करता है, आ, मतलब किसी, इसको हम यूज़र को हम एक क्लाइंट बोल सकते हैं, यूज़र को टेक्निकली हम एक क्लाइंट ही बोलते हैं। <clears throat> तो ये क्लाइंट है और क्लाइंट जाएगा आपके, अच्छा क्लाइंट कोई काम करता कैसे है, जैसे मैं क्लाइंट हूँ, मुझे कुछ काम करना है, मैं ब्राउज़र से काम करता हूँ, मैं ब्राउज़र ओपन करूँगा, अगर हमें इंटरनेट पे कुछ करना है तब, ठीक है, इंटरनेट पे जो कुछ भी करना है, आपने देखा मुझे कुछ सर्च करना था तो मैं इंटरनेट पे ही जाके सर्च किया, तो, तो जो कुछ भी काम होता है आजकल वो ब्राउज़र पे होता है। तो ब्राउज़र, तो हम ब्राउज़र को ही अगर क्लाइंट बोलते हैं तो कोई दिक्कत वाली बा-, बात नहीं है, है ना। ये हमारा ब्राउज़र है, ठीक है, तो ब्राउज़र है और एक क्लाइंट गया किसी ब्राउज़र के पास और उसने ब्राउज़र पे जाके, तो अगर क्लाइंट की बात करा जाए तो ब्राउज़र ही कहलाता है, ओके ठीक है, ये तो बात समझ में आनी चाहिए आपको। और यहाँ पे जाके वो कुछ डोमेन टाइप करता है, जैसे ये तो आप लिखते होगे W W W dot Facebook dot com, ये तो दिन भर में तीन चार बार लिख ही लेते होगे, है ना। तो नहीं, आप नहीं लिखते तो मैं तो लिख ही लेता हूँ, मेरे पास फेसबुक रिमेंबर है तो मैं ब्राउज़र में जाता हूँ और यहाँ से जो है मैं मतलब थोड़ा सा लिखूंगा, लेकिन ऐसे बस एफ लिख के और एंटर मारूंगा तो मेरा फेसबुक प्रोफाइल ओपन हो जाता है। मैं ऐसे करता हूँ, दिन चार बार देख लेता हूँ दिन भर में, ठीक है। आप लोग भी देखिए, ठीक है, नॉलेज बढ़ता है इससे। फेसबुक वेसबुक देखना चाहिए, सोशल नेटवर्किंग यूज करना चाहिए, समझ रहे हो ना। तो मैं भी ऐसे गया और उसके बाद यहाँ पे ऐसे टाइप कर दिया। अच्छा, जब लिख के एंटर मारा तो कुछ हमारे सामने पेज वेज आ जाता है, बहुत अच्छा लगता है। तो मैं आप लोगों से पूछता हूँ कि जब हम ब्राउज़र से ऐसे कुछ टाइप करके मतलब कुछ भेजते हैं, हम आप ऐसे बोलेंगे कि हम, हम कुछ रिक्वेस्ट करते हैं, तो ये रिक्वेस्ट कहाँ जाता है? ये रिक्वेस्ट कहीं जाता होगा, हुँ? जब हम कुछ ऐसे डोमेन या कहीं भी ब्राउज़र में क्लाइंट से कुछ ऐसे लिख के टाइप करते हैं और रिक्वेस्ट भेजते हैं, तो ये रिक्वेस्ट कहाँ जाता है? कहीं तो जाता होगा, तभी तो हमें कुछ, हमें कुछ आउटपुट दिखता है जिसको हम रिस्पॉन्स बोल सकते हैं, तभी तो हमें रिस्पॉन्स कुछ दिखता होगा। हम्म?
सर्वर में जाता है सर।
सर्वर पे जाता है, बिल्कुल सही बात है। तो ये रिक्वेस्ट जो है सर्वर पे जाता है। तो सर्वर बहुत सारे होते हैं, देखिए सर्वर बहुत सारे होते हैं, हर एक काम के लिए सर्वर होते हैं। ऐसा बोला जाता है कि मेलिंग करने के लिए भी एक मेल सर्वर होता है, मैसेज करने के लिए सर्वर होता है, वेब सर्वर होता है, एप्लीकेशन सर्वर होता है। तो जनरली जो वेब पे रिक्वेस्ट जाती है ना, वो वेब सर्वर पे जाता है, ठीक है, या आइदर वेब सर्वर या एप्लीकेशन सर्वर, ऐप सर्वर, जो भी आप बोल दो, ठीक है। अगर आप टेक्निकली उतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं हो तो आप बोल सकते हो ये सर्वर पे रिक्वेस्ट जाता है। तो अब हमें ये जानना है कि जी सर्वर क्या होता है, व्हाट इज सर्वर। अब ये सर्वर के बारे में हमें जानना है कि आखिर ये सर्वर क्या होता होगा। किसी किसी को पता है व्हाट इज सर्वर? हम्म, सर्वर पे रिक्वेस्ट जाती है, हाँ? तो मैं बोलूंगा कि वेब सर्वर पे रिक्वेस्ट जाती है, क्योंकि वेब पेजेस को सर्व करने के लिए वेब सर्वर ही होते हैं, तो वेब पे, वेब सर्वर पे रिक्वेस्ट जाती है। बताइए भाई क्या होता है सर?
सर सर्वर बेसिकली वो होता है जो अपने क्लाइंट को सर्विसेज प्रोवाइड करता है। मीन टू से ये आ, जिस
नहीं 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 नहीं, वो ना बताओ, ये होता क्या है, किस चिड़िया का नाम है, वो सब डेफिनेशन और ना बताओ, क्या होता है।
सर सर प्रोसेसिंग करता है।
सर ये जी सर एग्जैक्टली हमारा जी जी बताएं आप पूजा बताएं।
जो हमारी रिक्वेस्ट सर जो हम रिक्वेस्ट भेज भेजते हैं सर उसको प्रोसेस करता है। मतलब उस जो हमने रिक्वेस्ट भेजी उसको प्रोसेस करके उसको
मैं ये नहीं पूछ रहा हूँ क्या करता है, मैं ये पूछ रहा हूँ होता क्या है, <laughs> समझ रहे हो? मैं पूछ रहा हूँ होता क्या है।
सर एक तरह हाँ ये तो सही है। Sir basically
sir web server
sir data का कनेक्शन ही होता होगा सर।
सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है,
एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है।
सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है और कुछ नहीं होता। Server is a software program, program that's it. ये प्रोग्राम जो आप बनाते हो, जावा का प्रोग्राम जैसे आप बनाते हो ना, क्लास ऑब्जेक्ट वगैरह वगैरह, ऐसे ही प्रोग्राम होता है और कुछ नहीं, नथिंग। जेवीएम क्या है? सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। जेआरई क्या है? सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। कंपाइलर क्या है? सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, ठीक है। तो वेब सर्वर जो है एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है और कुछ नहीं। इसमें पता है कौन सी प्रोग्रामिंग होती है सर्वर के अंदर? सर्वर में जो प्रोग्राम्स होते हैं, सॉकेट प्रोग्राम, उसके अंदर कौन सी प्रोग्राम होते हैं? सॉकेट प्रोग्राम, ठीक है। और जिसने नेटवर्किंग पढ़ी होगी, सॉकेट प्रोग्रामिंग पढ़ी होगी, उसको पता होता होगा कि सॉकेट प्रोग्राम होते क्या हैं। तो सर्वर में सॉकेट प्रोग्राम्स का कोडिंग करा गया होता है, और जिसने सॉकेट प्रोग्रामिंग पढ़ी है वो अपना सर्वर और क्लाइंट बनाना भी सीखा होगा कि क्लाइंट क्या होता है और सर्वर क्या होता है। हैं? किसी ने करी है? किसी ने भी?
किसी ने नहीं करी है। अच्छा प्रीतम तुमने नहीं किया है सॉकेट प्रोग्राम?
सर मैं बीमार पड़ गया था सर। दस दिन जो बीमार पड़ गया था।
अच्छा उस टाइम बीमार पड़ गए।
Yes sir.
अल्तमस तुमने नहीं करा है सॉकेट प्रोग्रामिंग? बोलो भाई।
सर बहुत पहले मैंने किया था चैट सर्वर जो बनाते थे उसमें बहुत पहले।
हाँ उसी उसी टाइप का, उसी टाइप का, बिल्कुल।
यस।
मैंने तो आप लोगों को नहीं बताया है, लेकिन बहुत से लोगों को बताया है मैंने, बहुत से लोगों को सॉकेट प्रोग्रामिंग सिखाई है, है ना।
जी सर किया है सर।
तो सर्वर अपना बनाना, ठीक है, वही सर्वर होता है और कुछ नहीं।
Yes sir.
ये सर्वर को फोड़ के देखोगे अंदर कोडिंग वही सॉकेट प्रोग्राम के ही सर्वर का कोड होता है और कुछ नहीं होता है। Server is an application software, एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है, हाँ, जो किसी मशीन में इंस्टॉल करके डाल दिया जाता है, किसी भी मशीन पे इंस्टॉल करा जा सकता है। जिस मशीन पे इंस्टॉल कर देते हैं, ठीक है, उसके लिए एक रूम बना देते हैं, बोलते हैं जी सर्वर रूम है। <laughs> है सर्वर रूम आपने देखा होगा कहीं लिखा होगा, लैब में जाके लिखा होगा सर्वर रूम। सर्वर रूम मतलब कुछ नहीं, एक रूम है जहाँ पे मशीन है, मशीन में सॉफ्टवेयर है, दैट्स इट. तो वही होते हैं सर्वर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ठीक है, हमारे यहाँ सर्वर की अलग अलग कैटेगरी है, वेब सर्वर, एप्लीकेशन सर्वर, आपको बताऊंगा। वेब पेजेस को सर्वर ही सर्व करते हैं, ठीक है। अच्छा ये क्या होता है जो हम लिखते हैं W W W dot Facebook dot com, what is this? इसे क्या बोलते हैं? इसे क्या बोलते हैं? W W W Facebook dot com, ये पूरा है क्या? हम्म,
Universal resource location I think.
इसको बोलते हैं डोमेन नेम, इसको बोलते हैं डोमेन नेम सिस्टम। ये डोमेन है, समझ रहे हो, ये डोमेन का नेम है, है ना। डोमेन की कैटेगरी होती है, जैसे एक डोमेन की कैटेगरी होती है डॉट कॉम, एक होता है डॉट इन, एक होता है डॉट ओ आर जी, एक होता है डॉट ई डी यू। तो ओ आर जी ऑर्गेनाइजेशन के लिए होता है, कॉम जो है कॉमर्शियल के लिए होता है, इन मतलब इंडिया के लिए है, है ना। ओ आर जी जो है ऑर्गेनाइजेशन के लिए, इन जो है सॉरी ई डी यू जो है एजुकेशन के लिए, ये डोमेन की कैटेगरी होती है। और ये पूरा जो है ये डोमेन नेम सिस्टम है, एक यूनिक नेम, एक यूनिक नेम, जिस यूनिक नेम से कोई भी वेबसाइट, कोई भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इंटरनेट पे आइडेंटिफाई करी जाती है। तो जो फेसबुक के क्रिएटर हैं उन्होंने फेसबुक नाम की जो वेबसाइट है उस वेबसाइट को इसी नाम से आइडेंटिफाई कर रखा है, ठीक है। और वो वेबसाइट कहाँ चलती होगी? फेसबुक की वेबसाइट कहाँ चलती होगी? कहाँ पे चलती होगी? फेसबुक की जो वेबसाइट है वो कहाँ चलती होगी? हम्म?
फेसबुक की वेबसाइट सर्वर पे चलती होगी, उनकी की सर्वर होगी ना, सर्वर में ही वेबसाइट स्टोर्ड होती है। सर्वर में सर्वर क्यों जरूरी है? क्योंकि सर्वर, आपने बोला रिक्वेस्ट सर्वर पे गई, क्यों गई रिक्वेस्ट सर्वर पे? क्योंकि सर्वर पे ही वेबसाइट स्टोर्ड है। कोई भी वेबसाइट सर्वर पे स्टोर होती है, इसको टेक्निकली बोला जाता है सर्वर पे डिप्लॉयड होती है, रन होती है, सर्वर पे वेबसाइट पड़ी होती है, है ना। एक, एक वेब सर्वर में कई सारी वेबसाइट हो सकती है, किसी सर्वर में बहुत सारी वेबसाइट हो सकती हैं। This is my website one, website one, ठीक है। अच्छा, अब एक क्वेश्चन आ जाता है, व्हाट इज वेबसाइट, है, है ना क्वेश्चन। वेबसाइट क्या होती है, कोई बताए? What is website? Website बोलते हैं, वेबसाइट क्या होती है? Website,
Sir, collection of web pages.
Web pages क्या होते हैं? What is web pages? Web pages क्या होते हैं?
Sir, web pages are basically uh, which contain the information uh, with the tag of uh, HTML.
मतलब पूरा नहीं सही है, थोड़ा बहुत सही है, है ना। मतलब एक वेब सर्वर में बहुत सारी वेबसाइट चल सकती है, ये बहुत सारी वेबसाइट है और वेबसाइट में बहुत सारे पेजेस हैं, ठीक है। वेबसाइट में बहुत सारी वेब पेजेस हैं। तो ये वेबसाइट वन है, ये वेबसाइट टू है, ये वेबसाइट थ्री है, ठीक है। तो इसमें क्या है, इन्होंने बताया वेब पेजेस। तो website is a collection of web pages. तो ये बात बिल्कुल सही है कि वेबसाइट में वेब पेज होते हैं, ऐसे छोटे-छोटे पेज, एक वेबसाइट में पेज होते हैं और कुछ नहीं होते हैं, ठीक है। तो अब ये बात आ जाती है कि वेबसाइट में बहुत सारे पेजेस होते हैं। तो सबसे पहले हमें ये जानना है सब, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या हो गई? सबसे पहले हो गई वेब पेज, सबसे पहला स्मॉलेस्ट यूनिट वेब पेज हो गई, ठीक है। तो पहले हमें वेब पेज के बारे में पता होना चाहिए कि वेब पेज क्या होता है, ठीक है। वेब पेज कितने टाइप का होता है ये पता होना चाहिए। फिर हमें वेबसाइट पता होना चाहिए। फिर उसके बाद हम जब ये सब पता कर लेंगे टर्म, तभी तो पढ़ पाएंगे, तभी तो हम भी बना पाएंगे एप्लीकेशन, तभी तो हम भी बना पाएंगे वेबसाइट। तो web page is nothing but a collection of combination of क्या बोल सकते हो, हाइपर लिंक बोल सकते हो, हाइपर मीडिया बोल सकते हो, इमेज फाइल बोल सकते हो, ऑडियो वीडियो, ठीक है। ये सारी चीजें होती हैं web page. Web page is nothing but a kind of page जिसमें बहुत सारे hyper link, hyper media, text file, image वगैरह वगैरह बहुत सारी चीजें होती हैं। तो web page is is nothing but a this thing, है ना, कि भाई इसमें क्या क्या हो सकता है, हाइपरलिंक हो सकता है, हाइपर मीडिया हो सकता है, टेक्स्ट फाइल हो सकती है, इमेज फाइल हो सकती है, ऑडियो वीडियो फाइल हो सकता है, ये सब कुछ हो सकता है। और वो जनरली जनरली ये सारी चीज़ें जो होती हैं, जैसे हम रोज बता रहे थे, एच टी एम एल में होती हैं बेसिकली ये सब, है ना। लेकिन एक्चुअली ये हम नहीं बोल सकते हैं एच टी एम एल में होती हैं, क्योंकि वेब पेज के भी टाइप होते हैं। वेब पेज दो टाइप के होते हैं, एक होता है स्टैटिक पेज और एक होता है डायनेमिक पेज, है ना। तो स्टैटिक पेज और डायनेमिक पेज में अंतर होता है, है ना। अभी के लिए आप ये समझ लो कि स्टैटिक पेज का सबसे बढ़िया एग्जांपल एच टी एम एल के सारे टैग उठा लो, टैग को मिला के जब वो आप काम करना शुरू करते हो तो इससे, इससे जो पेज बन के आता है that is static page. Static page generally H T M L में ही लिखी जाती है। H T M L, C S S, JavaScript, jQuery, ये सबको मिला के लिखी जाती है, है ना। और अब खैर तो जावा स्क्रिप्ट के बहुत सारे फ्रेमवर्क हैं जो डायनेमिक पेज भी बना रहे हैं, उसकी बात हम नहीं करेंगे। बट अभी स्टैटिक पेज की ही हम बात करें तो स्टैटिक पेज की एक और सबसे बड़ी क्वालिटी होती है कि ये page H T M L technology, C S S technology का यूज करके बनाई जाती हैं और ये सर्वर पे पहले से ही स्टोर्ड होती हैं, है ना। ये हर यूजर के लिए एक ही रिस्पॉन्स देती हैं, वो अलग-अलग रिस्पॉन्स नहीं देती हैं, ठीक है। किसी भी वेबसाइट का कोई लॉगिन वाला पेज ओपन करके देखो, ठीक है। जैसे फेसबुक आपने भी लॉगिन नहीं किया है, ठीक है, मेरा पर तो लॉगिन पड़ा हुआ है फेसबुक, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ W W W Facebook dot com, ठीक है, तो मेरे सामने एक पेज आएगा, ठीक है। अब ये पेज जो आ रहा है इसको मैं हटा देता हूँ, यहाँ से मैं साइन आउट कर लेता हूँ, ठीक है, मैं साइन आउट कर लेता हूँ और मैं दोबारा लिखता हूँ W W W Facebook dot com, right. तो W W W Facebook dot com जब मैं लिखूंगा तो मेरे सामने जो पेज आएगा ना, ये पेज, तो इसी पेज को हम स्टैटिक पेज बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि भाई इसमें ये जो एडिट टेक्स्ट है, है ना, ये पासवर्ड है, ये लिंक है, ये बटन है, ठीक है, ये इमेज को छोड़ दें अगर, ठीक है, तो और बहुत सारी चीज जो है this is common for all. Static pages वो होते हैं जो सर्वर पे पहले से पड़े होते हैं, एच टी एम एल technology का यूज करके बनाए गए होते हैं और ये हर रिक्वेस्ट पे एक ही रिस्पॉन्स देते हैं। हर बार जब भी कोई कॉल करता है वो सबके लिए कॉमन होते हैं, वो एक ही तरह के रिस्पॉन्स आपको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो वेबसाइट जो होती है कॉम्बिनेशन ऑफ बहुत सारी वेब पेज होती है। तो फेसबुक वालों ने क्या करा होगा, एक वेबसाइट बनाई होगी जिसमें बहुत सारे पेज बना बना के डाले होंगे और वो सर्वर पे स्टोर होगा, डिप्लॉयड होगा, और जब हम रिक्वेस्ट भेजते हैं W W W Facebook dot com तो और इसी नेम से वो रजिस्टर्ड होगा इंटरनेट पे, इसी नेम से इसको, इसको बोलेंगे डोमेन नेम सिस्टम। कल को आप भी अपना कोई वेबसाइट बनाओगे तो ऐसे ही आपको भी डोमेन नेम एक लेना पड़ता है, एक खरीदना पड़ता है, यूनिक नेम लेना पड़ता है, जिससे आपकी वेबसाइट रजिस्टर्ड हो जाती है और इसी नेम से आप उसको पुकार सकते हो। एक काइंड ऑफ निक नेम समझ लो, एक छोटा सा नाम, है ना। नहीं तो प्रोजेक्ट का नाम तो बहुत बड़ा होता है, अब उस बड़े नेम से आइडेंटिफाई करेंगे तो बहुत ज़्यादा बड़ा वर्ड होगा, है ना। तो इसलिए इसका एक छोटा सा नाम दे दिया गया, निक नेम हो गया, जिससे वो आइडेंटिफाई होगा, है ना।
तो भैया ये चीज़ होती है आपकी वेब पेज और वेबसाइट। तो website is nothing but a combination of web pages. अब कोई ऐसी वेबसाइट होती है जिसमें स्टैटिक पेज होती है तो वो स्टैटिक वेबसाइट कहलाती है। कोई ऐसी होती है जिसमें डायनेमिक वेब पेज होते हैं, जिसमें डायनेमिक वेबसाइट कहलाती है। आपने कहा सर डायनेमिक वेबसाइट क्या होती है, डायनेमिक पेज क्या होता है, वो मैं आपको बताऊंगा। उसी को तो हमें समझाना है आपको। डायनेमिक वेबसाइट क्या होती है, डायनेमिक वेब पेज क्या होता है, उसी के लिए तो इतना ताना बाना आपके लिए बुन रहा हूँ मैं, ये सब समझाने के लिए, डायरेक्ट नहीं समझा रहा हूँ, समझ रहे हो ना? ठीक है जी। तो स्टैटिक पेज तो सर्वर पे पहले से पड़े होते हैं और जो रिक्वेस्ट करते हैं तो रिस्पॉन्स दे देते हैं, ठीक है। तो ये कहानी होती है आपकी स्टैटिक वेबसाइट और वेब पेज की। अच्छा, अब क्या होता है ना, सब टाइम हम रिक्वेस्ट भेजते हैं सर्वर पे, कुछ नहीं होता है। अच्छा, जब रिक्वेस्ट भेजते हैं तो उधर से रिस्पॉन्स भी आता है, ये बात आपको पता होना चाहिए। रिक्वेस्ट जाएगा तो रिस्पॉन्स भी आएगा, उधर से रिस्पॉन्स भी आता है। तो ये दो टर्म है, टेक्निकल टर्म याद रखना। जब ब्राउजर से आप कुछ टाइप करके भेजते हो उसे रिक्वेस्ट बोलते हैं, और जब वहां से कुछ आता है तो उसको रिस्पॉन्स बोला जाता है। तो ये दो टेक्निकल टर्म है जो आपको याद होने चाहिए हमेशा के लिए। ब्राउजर से कुछ भेजना रिक्वेस्ट हो गया, और सर्वर से कुछ आना रिस्पॉन्स हो गया। तो अगर, अगर कुछ नहीं आ पाता है, हमने किसी पेज के लिए रिक्वेस्ट भेजी है, वो पेज नहीं है, तो कह देता है रिस्पॉन्स कोड 404, 505 ऐसे कुछ करके आ जाता है, और कई बार आ जाता है नॉट फाउंड, ऐसे करके आ जाता है। ठीक है, चलिए बात समझ में आ रही है। समटाइम हमने मान लीजिए हमने अपने ब्राउज़र से रिक्वेस्ट करी सर्वर के पास, और सर्वर से बोला कि भैया ये पेज दे दो, उसने कहा भाई वो पेज हमारे पास नहीं है, तो नहीं है तो उसके लिए उसने रिस्पॉन्स एरर मैसेज दे दिया, और वो एरर मैसेज हमारे सामने प्रिंट होके आ जाता है। चलिए वेल एंड गुड है, सब कुछ समझ में आ रहा है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे एक डेटाबेस नाम का भी चीज़ होता है जो पिक्चर में आता है, ठीक है। तो ये है डेटाबेस। डेटाबेस भी एक चीज़ होती है, अगर आपको पता हो तो। डेटाबेस भी नाम का एक चिड़िया होता है जो कहीं रन होता है, इधर कहीं ऐसे पड़ा होता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि सर्वर पे होता है, सर्वर एक अलग एंटिटी होती है। कई लोग तो कंफ्यूज होते हैं, डेटाबेस और सर्वर एक ही चीज़ समझ लेते हैं। सर्वर अलग एंटिटी है, डेटाबेस अलग एंटिटी है, दोनों अलग अलग सॉफ्टवेयर है, दोनों एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं, पर दोनों सॉफ्टवेयर अलग अलग जगह पे रखे जाते हैं, ठीक है। सर्वर कहीं अलग है, डेटाबेस कहीं अलग है। और ऐसा भी हो सकता है कि मतलब एक ही जगह पे कहीं एक ही मशीन पे रखे हों। अब एक ही मशीन पे रखा हुआ है तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि दोनों एक ही चीज़ है, दोनों अलग अलग चीज़ है। तो, तो सम टाइम ऐसी ज़रूरत पड़ती है कि भैया हमार हमने क्या करा, ओहो क्या हो गया भाई, ऐसा क्या नाराज़गी हो गई, इसे इतना बड़ा हो गया, इसे छोटा कर लेते हैं, ठीक है। तो सम टाइम देखिए ऐसी हमें ज़रूरत पड़ जाती है कि हमने क्या करा भाई, कंट्रोल वाई कर लेते हैं। सम टाइम ऐसी हमें ज़रूरत पड़ जाती है कि हमने ब्राउज़र से रिक्वेस्ट भेजी सर्वर पे, और सर्वर से ना हमें डेटाबेस के पास जाना पड़ जाता है। कब? जैसे मान लो कि मान लो कि, कि एक फॉर्म हमने बना रखा है। अब जैसे यही फॉर्म दे दीजिए जैसे आपने यहाँ पे दिया, अब यहाँ पे आपको लग रहा है यूज़र नेम और पासवर्ड है, और जैसे मैं लॉगिन करूँगा लॉगिन हो जाए, तो आपको क्या लग रहा है कि जी ये यूज़र नेम और पासवर्ड ही कहाँ स्टोर होता होगा, क्या सर्वर पे स्टोर होता होगा? आप बताइए। हैं, क्या सर्वर पे स्टोर होता होगा यूजर नेम पासवर्ड? या कोई बंदा अपना अकाउंट क्रिएट करता है तो क्या वो इंफॉर्मेशन कहाँ होती होगी? हम्म बताइए। ये हाइपर लिंक है ना, हाइपर मीडिया है ना, बटन है, टेक्स्ट फाइल है।
Database sir database में।
हाँ, तो ये सब एचटीएमएल है, लेकिन लेकिन वो सारी इंफॉर्मेशन तो डेटाबेस पे होती है। तो जैसे सम टाइम हमने ब्राउजर से रिक्वेस्ट भेजी सर्वर के पास, ठीक है, मैंने कहा भैया हे सर्वर, उन्होंने कहा क्या, हमने कहा कि यूजर को लॉगिन कराओ, उन्होंने कहा हमें कैसे लॉगिन पता, हम कैसे करा देंगे, हमारा नाम है सर्वर, हम तो कराते हैं सर्व, हम देते हैं सर्विसेज, हमारा नाम ही है सर्वर, हम सर्विसेज देते हैं, हमें क्या पता कि तुम्हारा डेटा कौन सा है क्या नहीं है, डेटाबेस के पास जाओ, है ना। ये वही वाली बात हो गई कि जी हम गवर्नमेंट उसमें गए किसी ऑफिस में, उसने भेज दिया कि जी ये साहब के पास जाओ, वहाँ से साइन कराओ, वहाँ से साइन कराओ, है ना। तो भैया ये कैसे करें, समझ में आई बात? तो बात ये है कि मतलब डेटाबेस ही वो चीज़ होती है जहाँ पे हमारा सारा डेटा स्टोर्ड होता है। एक यूजर का सारा डेटा डेटाबेस में स्टोर होता है यार, ठीक है। कोई यूजर क्रिएट होता है या जो भी होता है वो सब इंफॉर्मेशन डेटाबेस में होता है। तो हमने भेजी सर्वर से, सर्वर से भेजी रिक्वेस्ट, और रिक्वेस्ट में यहाँ पे एचटीएमएल की कोडिंग करी गई है, एचटीएमएल में पेज बनाया गया है। तो क्या मैं एचटीएमएल में ऐसी कोई कोडिंग कर सकता हूँ कि भाई वो इसकी इंफॉर्मेशन यहाँ से चलते हुए उड़ते हुए डेटाबेस पे ले आए? आप बताओ क्या एचटीएमएल में ऐसा पॉसिबल है? बिल्कुल नहीं पॉसिबल है। अगर ऐसा पॉसिबल हो जाता तो फिर ये ये जो Server Side Programming आपने सुना है, ये नाम का कंसेप्ट ही नहीं रहता। तो एचटीएमएल को Server Side Programming भी बोला जाता, फिर जावा डॉट नेट होता ही नहीं, पीएचपी होता ही नहीं, ये सब सारी टर्मिनोलॉजी सब बेकार हो जाते है ना। तो एचटीएमएल ऐसा नहीं कर सकता, जावा स्क्रिप्ट भी ऐसा नहीं कर सकता था। मतलब जावा स्क्रिप्ट के अब फ्रेमवर्क्स जो है ना, जैसे जैसे नोड हो गया है ना, और रिएक्ट, तो रिएक्ट तो फिलहाल क्लाइंट साइड है, वो भी अगेन अभी क्लाइंट साइड है, वो भी डेटाबेस से इंटरेक्शन तो नहीं करता, वो तो पूरा डिजाइनिंग डिजाइनिंग से ही डील करता है। तो जावा स्क्रिप्ट के जो फ्रेमवर्क हैं, जैसे नोड है स्पेशली, वो अपना एक रन टाइम ही देता है और वो अब डेटाबेस से इंटरेक्शन करने लगा है जब से उसका फ्रेमवर्क है। बट पहले ये सब नहीं होता था, राइट। ये सब पहले नहीं होता था कि जी ना एचटीएमएल जा सकती थी, ना सीएसएस जा सकती थी, ना जावा स्क्रिप्ट, है ना। तो इनके पास वो कैपेबिलिटी नहीं थी कि भाई वो डेटाबेस तक आपकी डेटा, मतलब आपकी रिक्वेस्ट लेके जाएं, आपके डेटाबेस से कनेक्शन बनाएं और कनेक्शन करके भी वो यहाँ पे आ जाएं। आपने कहा सर वो जेडीबीसी की प्रोग्राम जो हमने अभी पढ़ा है वो तो हम डाल सकते हैं इसके अंदर, तो वो प्रोग्राम जेडीबीसी का तो सर्वर पे कैसे चलाओगे? बात तो ये है ना, जेडीबीसी के वो प्रोग्राम सर्वर पे हम नहीं चला सकते। मतलब ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि हमें Server Side पे कुछ प्रोग्राम चाहिए, एक ऐसे प्रोग्राम चाहिए जो हमारे जो ब्राउजर से आने वाली रिक्वेस्ट है, उस रिक्वेस्ट से आने वाला डेटा है या रिक्वेस्ट से आने वाला कुछ भी इंफॉर्मेशन है, उसको डेटाबेस तक लेके जाए और डेटाबेस से फर्दर इंफॉर्मेशन उसके पास लेके आए और फिर क्लाइंट को वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दे। ऐसा कुछ हमें चाहिए था, कोई एक हेल्पर प्रोग्राम, कोई हेल्पर प्रोग्राम जो ये काम करे। आप ऐसा बोल सकते हो Server Side Program. तो मुझे मतलब सर्वर पे कुछ प्रोग्राम चाहिए।
देखो वो काम जेडीबीसी में भी नहीं हो सकता और अब तक जेएससी जेएससी में आपने सारा चीज पढ़ रखा है उसमें भी नहीं हो सकता, ठीक है। और डेटाबेस इटसेल्फ में भी ऐसा कोई इतना कैपेबिलिटी नहीं है कि वो ऐसा कर सकता है। मतलब इन शॉर्ट हमें सर्वर पे प्रोग्राम चाहिए, समझ रहे हो? वो प्रोग्राम हमें सर्वर में बना के डालना पड़ेगा, वो, वो प्रोग्राम इस डेटाबेस तक जाएगा, डेटाबेस से डेटा लाएगा और फिर आपको क्लाइंट को दे देगा। क्या सर्वर कर सकता है वो काम? नहीं नहीं, सर्वर भी नहीं कर सकता। सर्वर को तो काम सर्विसेज, सर्वर के अंदर तो सॉकेट प्रोग्राम लिखे गए हैं भाई। इधर ब्राउजर में क्लाइंट साइड की सॉकेट है, सर्वर में सर्वर साइड की सॉकेट है। क्लाइंट साइड सर्वर साइड की सॉकेट एक दूसरे से कनेक्ट हो सकते हैं, रिक्वेस्ट इधर से उधर भेज सकते हैं, डेटा यहाँ से जा सकता है, वहां से रिस्पॉन्स आ सकता है, लेकिन क्या वो किसी डेटाबेस तक जाके उसकी इंफॉर्मेशन लाके क्या यूजर की स्पेसिफिक कोई इंफॉर्मेशन प्रिंट करा के दिखा सकता है, डेटाबेस से कनेक्शन बना के डेटा ला सकता है? नहीं, ये सब नहीं कर सकता। तो सर्वर साइड प्रोग्रामिंग की आज जरूरत पड़ी, ठीक है। तो सर्वर साइड पे वो जो प्रोग्राम बनता है <laughs> वही प्रोग्राम जावा में servlet में बनता है, डॉट नेट में एएसपी में, servlet JSP में बनता है, डॉट नेट में एएसपी में बनता है, पीएचपी में पीएचपी में करा जाता है कोडिंग, ठीक है। तो वो जो वो जो servlet है या servlet JSP हो गया, डॉट नेट में एएसपी हो गया, पीएचपी में पीएचपी technology हो गई, ये सारी technology है ना। अब अब नोड में जो नोड की जावास्क्रिप्ट की कोडिंग हो गई, ये सब क्या करते हैं जी, डेटाबेस से जाने के लिए, मतलब इनके प्रोग्राम अगर हम सर्वर पे बना के डाल दें तो इनके द्वारा बनाए गए जो प्रोग्राम्स होते हैं वो प्रोग्राम के पास कैपेबिलिटी बन जाती है कि भाई वो अब डेटाबेस से जाए और डेटाबेस से डेटा आपको लेके आके दें, सर्वर को दें, और सर्वर फिर आपके हिसाब से रिस्पॉन्स प्रोवाइड कर दे। और उस टाइम पे वो पेज भी बना सकती है और वही पेजेस जो वो बनाएगी that is called dynamic web pages. तो डायनामिक वेब पेजेस वो होते हैं ना जो सर्वर पे पहले से पड़े नहीं होते हैं, है ना, उनके लिए हमें कोडिंग करनी पड़ती है, प्रोग्रामिंग करनी पड़ती है, सर्वर साइड की प्रोग्राम्स लिखने पड़ते हैं, और वो रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंगली हर यूजर के लिए अलग अलग जनरेट करके आपको दे देते हैं, समझ रहे हो? तो तो यहाँ पे हमें बेसिकली सर्वर साइड प्रोग्रामिंग की ज़रूरत है यहाँ पे, ताकि वो सर्वर साइड की प्रोग्राम से हमारा डायनामिक वेब पेज जनरेट हो पाए। तो जो डायनामिक वेब पेज होते हैं ना, वो वेब पेज कुछ और नहीं होते हैं, ऐसे समझ लो वो सर्वर पे पहले से नहीं पड़े होते हैं, वो सर्वर पे पहले से नहीं पड़े होते हैं, वो वेब पेजेस वो वेब पेजेस ऑन डिमांड बनाए जाते हैं, जैसे रिक्वेस्ट आती है उसके हिसाब से बनाए जाते हैं। तो तो क्वेश्चन ही आ जाता है कि डायनामिक वेब पेजेस की जरूरत क्यों पड़ी?
डेटाबेस से कनेक्शन के लिए, डेटाबेस से डेटा लाने के लिए, ठीक है। Server side की प्रोग्रामिंग की ज़रूरत क्यों पड़ी? Server side पे प्रोग्राम बनाए ताकि वो डेटाबेस से जाए, डेटा लाए और यूज़र के हिसाब से डेटा दिखाए। तो आपने कहा ये हर एक काम के लिए हम क्या स्टैटिक पेजेस भी बना के नहीं रख सकते, डेटाबेस की क्या ज़रूरत है? आप सोचो, आप एक छोटा सा एग्जाम्पल सोचो कि आपकी कॉलेज की वेबसाइट है या कोई भी जो आज आज के टाइम पे आप कोई ई कॉमर्स वेबसाइट देख लो जहाँ पे बहुत सारे लाखों लाखों प्रोडक्ट्स दिखते हैं, है ना। वो लाखों प्रोडक्ट्स जो पेजेस पे दिखते हैं, क्या वो एक एक पेज बना के स्टैटिकली कहीं पे रखे गए होंगे? अगर रखे होंगे तो भैया सोच लो कि हर बिग बिलियन डे पे फ्लिपकार्ट वालों का क्या हाल हो जाएगा, ठीक है ना। और हर सेल पे उनका क्या हाल हो जाएगा जब भी वो उनकी कोई नई जो है स्कीम आती है, नया कोई मोबाइल लॉन्च होता है, तो सोचो लाखों करोड़ों यूजर्स के लिए लाखों करोड़ों पेज बना के सर्वर पे रखना कितना बड़ा हेडेक वाला काम हो जाएगा, ठीक है। हम ऐसा कर सकते हैं कि, कि, कि किसी यूज़र की, जैसे आपके आपकी यूनिवर्सिटी का जो रिजल्ट आता है उसमें आप अपना रोल नंबर डालते हो, रिजल्ट आपका आ जाता है, कोई रोल नंबर डालता है कोई इसका आ जाता है, कोई दूसरा तीसरा बंदा रिजल्ट रोल नंबर डालता है उसका रिजल्ट आ जाता है। तो क्या सबके लिए ऐसे पेजेस बना के सर्वर पे रखे होंगे? थोड़ा दिमाग लगाओ। नहीं, पता है क्या करा गया होगा? एक एक पेज बनाया गया होगा, सिंगल पेज, है ना, जिसमें T R T D table row वगैरह वगैरह बना के रख दिया गया होगा, ठीक है। और जब आप वहाँ पे क्वेरी लिख, मतलब जब रोल नंबर डालते हो तो उसकी क्वेरी को गेट करा जाता होगा, Server side पे प्रोग्राम होगा जो डेटाबेस से डेटा ला के उसी डब्बे में डेटा डायनामिकली पटकता चला जाता है। तो यानी कि डायनामिक वेब पेज कुछ और नहीं होता है, है ना, स्टैटिक पेज ही होता है, लेकिन उसमें डायनामिक कंटेंट होता है और कुछ नहीं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने यूजर नेम पासवर्ड डाला और यूजर नेम पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे लॉगिन बटन पे क्लिक करा, तो ये क्या है, ये ये मेरा यूजर नेम पासवर्ड सर्वर पे गया, सर्वर से डेटाबेस पे गया, डेटा पे वैलिडेट हुई और एक Server side का प्रोग्राम था जिसने सारा वो वैलिडेशन का काम करा, सब कुछ अगर यूजर डिटेल सही थी उसने एक क्वेरी चलाई जिससे सारा डेटा एक स्टैटिक पेज में उठा के फेंक दिया। तो यही डायनेमिक पेज है with static content, sorry dynamic static page with dynamic content आप बोल सकते हैं, ठीक है। कोई भी बंदा फेसबुक ओपन करेगा उसका ये इमेज, ये चैट वाला विंडो, इधर वाला विंडो, ये सारा चीज लगभग यूआई जिसको लुक एंड फील बोलते हैं, इस सब के लिए कॉमन होगा। बस चेंज कहाँ पे होगा? चेंजेस होंगे जी बस वो डेटा में। मेरे फ्रेंड्स में मेरे फ्रेंड्स की डिटेल आएगी, उसकी चैट की डिटेल है, आपके केस में आपकी डिटेल होगी, है ना, सबके केस में अलग अलग होगी। तो यही होता है बेसिकली। हर एक काम के लिए स्टैटिक पेज बनाओगे तो यार सर्वर हैंग भी कर जाएगा, कितना रखोगे? हम्म? मतलब इस ईयर में जो बच्चे पास हुए थे उनका मार्क्स आपने अपडेट कर दिया मान लो, है ना, तो हर साल ऐसे ही करते रहोगे, हर साल एवरी ईयर्स, एवरी ईयर्स अगर यही करा जाएगा तो बहुत ज्यादा हेडेक वाली चीज हो गई ना।
तो dynamic web page वो होते हैं भैया जो सर्वर पे पहले से नहीं पड़े होते हैं, ठीक है, जिनके लिए प्रोग्रामिंग करी जाती है, जिनके लिए server side coding करी जाती है, और वो क्या करते हैं, on the on demand, on the basis of request आपको वो पेजेस सर्व कराते हैं, है ना। जब आप रिक्वेस्ट भेजते हो तो उस पर्टिकुलर रिक्वेस्ट को आइडेंटिफाई करते हैं, रिक्वेस्ट को आइडेंटिफाई करने के बाद उसकी इंफॉर्मेशन को डेटाबेस तक ले जाते हैं। सो हमें उन पेजेस की ज़रूरत क्यों पड़ी? डेटाबेस तक जाने के लिए और हर यूज़र के लिए अलग-अलग रिस्पॉन्स देने के लिए। अगर हमारे पास हर काम के लिए स्टैटिक पेज ही बना दिया जाएगा तो बड़ी सारी समस्याएं हो जाएंगी, समझ सकते हो आप। हम्म। तो हर वेबसाइट में server side program होता है। इस कुछ स्टैटिक वेब पेजेस होते हैं, कुछ dynamic वेब पेजेस होते हैं। और dynamic वेब पेजेस होते क्या हैं? Dynamic वेब पेजेस के लिए प्रोग्रामिंग करी गई होती है, वो server side programs होते हैं। हम्म, और फिर वो प्रोग्राम्स क्या करते हैं कि जी रिक्वेस्ट आने पे जैसे रिक्वेस्ट आएगी उसी हिसाब से आपको रिस्पॉन्स देंगे। तो अगर डेटाबेस तक जाना है तो dynamic वेब पेज की ज़रूरत है, server side programming की ज़रूरत है। और अगर हर यूज़र के लिए अलग अलग कुछ रिस्पॉन्स देना है, कुछ आउटपुट प्रिंट कराना है तो dynamic वेब पेज की ज़रूरत है, ठीक है। तो एक स्टैटिक वेब पेज और dynamic वेब पेज से मिला के ही आजकल की बहुत सारी वेबसाइट बनती है जो कि dynamic वेबसाइट कहलाती हैं। और जिस ऐसी वेबसाइट जिसमें केवल स्टैटिक स्टैटिक पेज है, जिसमें केवल H T M L C S S का यूज करके डिजाइनिंग डिजाइनिंग कर दो, बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वेबसाइट्स होती हैं जो स्टैटिक वेबसाइट का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, इसमें कोई डेटाबेस इन्वॉल्व नहीं होगा, है ना। तो भैया डेटाबेस इसीलिए हमने पढ़ा था, अभी डेटाबेस पढ़ लिया, server side program बनाएंगे और डेटाबेस की कनेक्टिविटी के अंदर वही कोड लिखेंगे जेडीबीसी का, और वही डेटाबेस से जाएगा, डेटा लेके आएगा और आपको आउटपुट देगा। समझ रहे हो आप लोग? तो ये होती है भैया पूरे वेब सर्वर, server side की चीज़ों का कंसेप्ट। तो हमें क्या समझ में आया? हमें समझ में आया कि जी आ, अच्छा ये जो क्लाइंट है, ब्राउजर है, क्लाइंट साइड हो गई, और जो सर्वर चल रहा है ये server side हो गई। तो दो चीज़ें, client side, server side. Web page का मतलब समझ में आया, web page is the web, web page is categorized in two parts, static and dynamic. Static web page is nothing but a collection of hyperlink, hypermedia, text file, image file, audio file, video file, etc. जो भी चीज़ें होती हैं एक वेब पेज में, जो कि static web pages are those web pages which is already stored on the server, which is created on the technology, which is created on the technology like HTML, CSS, JavaScript, ये सारी technologies का यूज करके पहले से बना के ये पेजेस सर्वर पे रखे होते हैं। Dynamic वेब पेजेस जो होते हैं ये, ये तो डिपेंड करता है कि किस technology बनाए जा रहे हैं। हर technology dynamic वेब पेज बना सकती है। Dynamic web page, web pages Java में बनते हैं, डॉट में बनते हैं, पीएचपी में बन सकते हैं। जावा में जो बनता है उसे बोलते हैं servlet एंड JSP. तो servlet JSP क्या करती है? What is the servlet and what is JSP? तो servlet JSP का अभी आप समझ लो, JSP तो अभी मतलब आप ना पढ़ो, बस servlet अभी याद करो कि servlet एक server side programming language है।
एक Server Side Programming है जो करती क्या है, डायनेमिक वेब पेज बनाती है। क्या करती है, डायनेमिकली डेटाबेस तक जाती है, डेटाबेस से डेटा लाती है और आपको स्टैटिक पेज में डायनेमिक कंटेंट उठा के दे देती है, जो हर यूजर के लिए अलग-अलग रिस्पॉन्स प्रोवाइड करती है। स्टैटिक वेब पेजेस वो होते हैं जो सर्वर पे नहीं पड़े होते हैं पहले से, वो ऑन, ऑन डिमांड वो बनते हैं। तो हमें सर्वर भी चाहिए, हमें डेटाबेस भी चाहिए, हमें Server Side Programming तब हम सीख पाएंगे। Servlet की अगर हम बात करें तो Servlet तो बाद में आई। अच्छा बताओ, कोई क्वेश्चन समझ में आया? स्टैटिक वेब पेज क्या होता है, डायनेमिक वेब पेज क्या होता है, स्टैटिक वेबसाइट डायनेमिक वेबसाइट का मतलब समझ में आया? बताइए, कोई क्वेश्चन हो तो बताइए, फिर मैं आगे बढ़ूं।
सर एक क्वेश्चन है।
हम्म।
हेलो सर, कहने का मतलब ये हुआ कि जैसे स्टैटिक वेब पेजेस जो हैं उसके अंदर जो हमारा डाटा है वो डायनामिक है, तो वो डायनामिक वेब पेजेस हुए हमारे।
हाँ जी, हाँ जी, बन जाएगा बिल्कुल, डायनेमिक वेब पेज कहलाएगा वो।
सिंपल से अगर हम बात करें तो।
डायनेमिक वेब पेज कुछ और नहीं होता है, static web page with dynamic content ही होता है एक तरह से, है ना।
ठीक है sir.
लेकिन कोई कई ऐसे पेजेस होते हैं जो डायनेमिकली ही बनते हैं प्योर, ऐसा नहीं कि उसमें, उसमें प्योर एकदम डायनेमिक ही बन के आएंगे, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसमें कोई ऐसा नहीं है static web page with dynamic content ही होगा, है ना।
Okay sir.
तो स्टैटिक वेब पेजेस जो पहले सर्वर से ही, सर्वर पे स्टोर्ड होते हैं, और डायनेमिक वेब पेजेस सर्वर पे स्टोर्ड नहीं होते, और वो हर यूजर के लिए अलग-अलग रिस्पॉन्स देते हैं। डायनेमिक वेब पेज पता कैसे चलेगा डायनेमिक है स्टैटिक, क्योंकि हर यूजर के लिए जो पेज अलग-अलग रिस्पॉन्स दे वो डायनेमिक वेब पेज है, और हर यूजर के लिए जो एक ही रिस्पॉन्स दे वो स्टैटिक वेब पेज है। कई लोग कहते हैं कि जी नहीं, जिसमें इमेज उमेज आ रहा है वो Static है, जिसमें ऐसे इमेज घूम रहा है वो डायनेमिक है, है ना।
Okay sir.
ऐसा नहीं है। <laughs> इमेज घूम रहा है या टेक्स्ट घूम रहा है तो वो डायनेमिकली, डायनेमिक स्टैटिक का मतलब यही है। आप पता कैसे लगाओगे स्टैटिक है? आप, आप एक काम करो, हर जितने बार रिक्वेस्ट भेजो किसी वेबसाइट पे वो सबके लिए एक ही पेज आ रही है तो स्टैटिक वेब पेज है। हर यूजर के लिए अलग-अलग रिस्पॉन्स मिल रहा है, अलग-अलग पेज आ रहा है तो डायनेमिक है। और बताइए, और कोई क्वेश्चन?
सर इसको ये ऐसा भी कहा जाता है कि एचटीएमएल से जो हमारा स्टैटिक कंटेंट होता है, मतलब उसकी कोई प्रोसेसिंग नहीं होती, डायनामिक नहीं होता है कि हम सच काइंड ऑफ डेटा उसके ऊपर कोई मैनिपुलेशंस हो रहे हो, मीन टू से कोई डेटा आ रहा है।
क्यों प्रोसेसिंग नहीं होती है? प्रोसेसिंग का मतलब क्या है? प्रोसेसिंग का मतलब क्या है? आपको क्या लग रहा है एचटीएमएल की प्रोसेसिंग नहीं होती है? एचटीएमएल के कंपाइलर होते हैं, ब्राउजर में कंपाइलर पड़ा होता है, एचटीएमएल के टैग को रीड करा जाता है, एचटीएमएल के टैग को कंपाइलर रीड करता है, उसकी भी प्रोसेसिंग होती है। कि आप कुछ और रिस्पेक्ट में बोल रहे हो? हम्म?
सर वो तो, वो तो होता है सर, अ, मतलब मेरा कहना है कि जब वो स्टैटिकली हमारे सामने आता है तो सर वो, तब तो वो, अ, उसका कोई पर्पस नहीं होता ना, जस्ट, अ, वो कंटेंट को शो करवाता है कि भाई ये आपके पास डेटा पड़ा हुआ है।
हम्म।
अगर उस पर कोई प्रोसेसिंग करवाना होता है जैसा आप बता रहे थे अभी, तो उस हिसाब से कह रहा था मैं।
हम्म। हम्म। क्या जैसे क्या प्रोसेसिंग?
मीन टू से सर जैसे स्टैटिकली एक हमारे पास रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ गया है।
हम्म।
अब हम उसके अंदर किसी स्टूडेंट को सर्च करना चाहते हैं तो उसका रोल नंबर डालेंगे तो सारा जो है वो हमारे पास डेटा आ जाएगा उसके अंदर।
हम्म सही बात।
जैसे हमने एक स्ट्रक्चर एक स्ट्रक्चर बना के रख दिया स्टैटिक टाइप का अब उसके ऊपर हम डायनामिकली कोई ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं।
हम्म। हम्म
तो इससे रिस्पेक्ट में जी सर।
सही है।
जी सर। सर एक एक सवाल था सर अगर आप बता दें काइंडली।
हम्म।
सर ये P H P H P A S P dot net जैसा आपने बताया और जावा तो सर आजकल तो मतलब जिसको देखो वो अगर वो वेबसाइट की तरफ जाता है तो सर वो तो पी एच पी के लिए सर उसकी मतलब वो कोशिश यही करता है कि पी एच पी तो सर ये आप थोड़ा बताइएगा कि क्या डिफरेंस है थोड़ा सा।
हम्म। हम्म बताता हूँ। देखिए जो server side के प्रोग्राम होते हैं सबके लिए सर्वर चाहिए। अब ये जो सर्वर्स होते हैं है ना किसी किसी के लिए एक होते हैं। जैसे जैसे आई डॉट नेट के लिए। डॉट नेट के लिए एक ही सर्वर चलता है जिसको हम बोलते हैं आई I S server. समझ रहे हो? डॉट नेट में एक ही सर्वर चलता है आई I S. ठीक है? तो आई I S server पे वो काम करते हैं। ठीक है? तो वो सर्वर डिपेंडेंट हो गए। पीएचपी में भी गिने चुने सर्वर होते हैं, वैम्प जैम्प, है ना, एक लैम्प भी होता है, तो उनके भी मतलब गिने चुने सर्वर हैं। तो कह सकते हो बाकी technology सर्वर डिपेंडेंट है। जावा में इतने सर्वर हैं जितने हमारे सर्वर में बाल, N number of server. We are the server independent also, we are the platform independent as well as server independent. हमारे पास web logic, web sphere, glass fish, J boss, Apache Tomcat, क्या सर्वर नहीं है भाई। इतना तो मुझे नाम पता है और बाकी का नाम मुझे नहीं पता है। कोई अपना भी सर्वर अपना खुद बना सकता है, ठीक है। अभी उस दिन बात हमारी चल रही थी, आरिफ कह रहे थे मेरे पास वो कौन सा सर्वर था, आर एस फोर एस कौन सा फोर हंड्रेड था, एस एस फोर हंड्रेड, ठीक है। तो उस पर भी हो सकता हो उनके उनका रन टाइम हो तो उस पर भी चल जाए, तो वो भी एक सर्वर है। N number of server, we are the server independent. दूसरी चीज, जो वेबसाइट सर्वर पे बनती है, वेब पेजेस बनते हैं, पता है इंटरनेट पे चलेगी तो सिक्योरिटी कंसर्न बहुत ज्यादा होते हैं। तो जो डॉट मतलब जो पीएचपी की वेबसाइट्स हैं वो बहुत ईजिली हैक करी जा सकती है, उनमें हैकिंग वैकिंग बहुत ज़्यादा होती है, अलग अलग से सिक्योरिटी इंप्लीमेंट करने के लिए उसमें चीज़ नहीं होती है। हाँ, सिक्योरिटी इंप्लीमेंट करने के लिए जाओगे तो भैया पीएचपी के और बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं जो करते हैं हेल्प शायद, जिनका नाम ही मैं जानता हूँ, काम नहीं जानता हूँ। ड्रुपल, केक, मैजेंटो और आजकल पता नहीं जुमला फुमला और क्या क्या चल गया है भाई, है ना, ऐसे कुछ करके लारावेल वगैरह बहुत सारी टेक्नोलॉजीज हैं जो ऐसा करती हैं, कुछ करते होंगे बट वो धीरे धीरे अपने आप को इम्प्रूव कर रहे हैं। नो डाउट अगर वेबसाइट डेवलपमेंट में जाना है तो आप जा सकते हो, बड़ा सिंपल है, है ना। लेकिन वही बात है कि हाई लेवल पे जो सिक्योरिटी कंसर्न हो जाता है ना, वो नहीं डील कर पाते। जब हार्डवेयर लेवल पे इंटरेक्शन की बात आ जाती है, अब वेब से ही काम करना है और हार्डवेयर पे जाना है, तो कैसे करोगे? उनके पास एपीआई ही नहीं। बहुत सारे डेस्कटॉप एप्लीकेशन, जैसे मेरे पास ऐसी कई एप्लीकेशन होती हैं जो, जैसे हमारे पास हाइब्रिड एप्लीकेशन होती हैं। मेरे मेरे कंपनी में डेस्कटॉप एप्लीकेशन भी है, web application है, जो डेस्कटॉप से भी इंटरेक्ट करेगी, वेब से भी करेगी, हार्डवेयर पे भी जाएगी और फिर इस तरह से काम करेगी। तो भैया वहाँ पे जो, वहाँ पे जावा की जरूरत पड़ जाती है, कोई ऐसी लैंग्वेज जो हर काम करती हो, ठीक है। बाकी सबकी अपनी अपनी रोजी रोटी है, सब लोग अपना खा रहे हैं, है ना। और बाकी यही चीज़ है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है, सबकी अपनी अपनी technology है, सब लोग काम कर रहे हैं। नोड में भी चल रहा है काम, ये सारा काम नोड में भी कर लो, कहते हैं वो थोड़ा और फास्टर होता है और फास्टर परफॉर्म करता है, लेकिन सबका अपना मार्केट है, जो मार्केट जावा ने स्टार्टिंग से बना रखा है। और सबसे बड़ी चीज़ यही वर्सटिलिटी, हर जगह है, हर एरिया में है। अब जैसे कुछ चीज़ें ऐसा है कि जो मुझे ये चीज़, अब जैसे मेरे पास ऐसा है कि मेरे पास एक हार्डवेयर है टोकन, अब मैं चाहता हूँ कि ये एप्लीकेशन बने वो टोकन से इंटरेक्ट करे और टोकन से इंटरेक्ट करने के बाद जो टोकन की आईडी दी जाए और उस आईडी के बेसिस पे वेरिफिकेशन करे और फिर वो लॉगिन करवाए, तो वो सब काम कहाँ हो पाएगा हार्डवेयर लेवल से इंटरेक्शन करने का, तो नहीं करते हैं। बस छोटी मोटी वेबसाइट्स बनाते हैं तो बन जाती है। अब देखो होस्टिंग का ही बात कर लो, पीएचपी में जो होस्टिंग सस्ती मिल जाती है, दो तीन हज़ार में जो है, दो दो हज़ार में जो है, एक एक हज़ार में कई के यहाँ फ्री में होस्टिंग अवेलेबल भी है, बट फ्री में भी अवेलेबल है होस्टिंग, या दो दो तीन तीन हज़ार में होस्टिंग मिल जाती है, दो हज़ार में मिल जाती है, तो भाई लोग कर लेते हैं। अब वही होस्टिंग जो है जावा में खरीदोगे थोड़ा महंगा मिलता है, पाँच हज़ार आठ हज़ार लगता है, तो थोड़ा सा इसीलिए लोग नहीं बनाते, कहते हैं कि इसी में बना लो बस, और कोई डिफरेंस नहीं। थोड़ी हैवी मतलब technology है, थोड़ा हैवी माना जाता है जावा को, हैवी थोड़ा सा माना जाता है और सिक्योर माना जाता है सबसे, इसलिए यूज करते हैं, ठीक है। और जब ये servlet भी नहीं था ना, तो उससे पहले भी एक server side programming use करते थे लोग। Server side programming के रूप में CGI स्क्रिप्ट होती थी, CGI common gateway interface, जो कि सी सी प्लस प्लस पर लैंग्वेज में लिखी जाती थी। तो CGI स्क्रिप्ट में क्या कमी थी जिसकी वजह से servlet आई, वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ये सब डिफरेंसेस है समरोज, ठीक है। बोलो भाई।
जी सर, thank you.
हम्म। बस आप लोगों को भी।